हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम बात करने वाले हैं इंडक्टिव इफेक्ट, जिसे हम प्रेरणिक प्रभाव भी कहते हैं। इंडक्टिव इफेक्ट और बहुत सारे ऐसे प्रभाव होते हैं जिसको आपको जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में समझना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो बच्चों यहाँ पर हम बात करेंगे विद्युत ऋणात्मकता टर्म की और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को डिस्कस करेंगे। बच्चों इस बात को मैं आपको बहुत बार बोलती हूँ और समझाना चाहती हूँ कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का यह बहुत ही इंपॉर्टेंट और बेसिक चैप्टर है। इस बात को याद रखिए कि इस चैप्टर को समझने में आपको कितना भी समय क्यों ना लगे, लेकिन इस चैप्टर को पहले पूरा कंप्लीट करिएगा, उसके बाद ही कोई नया चैप्टर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का आप शुरू करिएगा। इसके ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को करना, इसकी थ्योरी को अच्छे से समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ये चैप्टर एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये हमारा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का बेसिक चैप्टर होता है। तो इस बात को बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा और याद रखिएगा कि इस चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद ही आपको दूसरा नया चैप्टर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का स्टार्ट करना है। तो स्टूडेंट्स आज हम जिस टॉपिक के साथ स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है इंडक्टिव इफेक्ट, प्रेरणिक प्रभाव। तो इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है, इंडक्टिव इफेक्ट कहाँ होता है, इसे समझना बहुत जरूरी है। इंडक्टिव इफेक्ट यानी प्रेरणिक प्रभाव हमेशा सिग्मा आबंध में होता है और यहां पर हम विद्युत ऋणात्मकता का एक टर्म लाएंगे जहां पर हम विद्युत ऋणात्मकता के उपयोग से इस बात को समझ पाएंगे कि प्रेरणिक प्रभाव क्या होता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। तो क्लास यहां पे देखिए, डिफरेंट विद्युत ऋणात्मकता के दो परमाणुओं के मध्य निर्मित सहसंयोजक आबंध में इलेक्ट्रॉन असमान रूप से सहभाजित होते हैं। इलेक्ट्रॉन घनत्व उच्च विद्युत ऋणात्मकता परमाणु के ओर अधिक होता है, इस कारण यहाँ पर सहसंयोजक आबंध ध्रुवीय हो जाता है और आबंध ध्रुवता के कारण यहाँ पर कार्बनिक अणुओं में विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक प्रभाव उत्पन्न होते हैं। इसका अर्थ क्या है? तो बच्चों सबसे पहले हम अपने बेसिक से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने देखा था कि जब हम पीरियोडिक टेबल में बाएं से दाएं की ओर जाते हैं तो विद्युत ऋणात्मकता की वैल्यू बढ़ती है। वहां पर जैसे हमने देखा था कि फ्लोरीन सबसे ज्यादा विद्युत ऋणात्मकता ऋणात्मक होता है, वहां पे उसकी जो विद्युत ऋणात्मकता की वैल्यू है सबसे ज्यादा मैक्सिमम है। तो आज हम देखेंगे कि कैसे प्रेरणिक प्रभाव पर विद्युत ऋणात्मकता का उपयोग करके हम प्रेरणिक प्रभाव के सवालों को सॉल्व करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
तो क्लास यहाँ पे देखिए कि हमने एक यौगिक लिया, यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर क्लोरीन कार्बन के साथ सिग्मा आबंध में है और यहाँ पर सारे मॉलिक्यूल जो भी है वो सभी एक दूसरे के साथ सिग्मा आबंध में है, लेकिन क्लोरीन जिसके विद्युत ऋणात्मकता वैल्यू 3.16 है और कार्बन जो उसके साथ आबंध बनाया है उस, उसकी वैल्यू 2.5 है। यहाँ पर हमने कुछ पुराने वैल्यूज को डिस्कस किया है, जैसे कार्बन का 2.5, नाइट्रोजन का 3, ऑक्सीजन का 3.5 और फ्लोरीन का 4। तो यहाँ पर ये वैल्यू आपको याद होगी, हमने क्लास, अ, सॉरी चैप्टर, अ, थर्ड में इसे डिस्कस किया था। तो अब देखिए यहाँ पर क्लोरीन की विद्युत ऋणात्मकता की वैल्यू ज्यादा है, यहाँ पर यह सहसंयोजक आबंध जिसे हम कोवैलेंट बॉन्ड बोलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ पर कौन सा आबंध है, सहसंयोजक आबंध। तो आप इस बात को याद रखिएगा कि इंडक्टिव इफेक्ट या प्रेरणिक प्रभाव सिर्फ सहसंयोजक आबंध में होता है, पहला बात, पहली बात। और दूसरा कि यहाँ पर विद्युत ऋणात्मकता का डिफरेंस आता है, जैसे क्लोरीन की वैल्यू 3.16 है और कार्बन की वैल्यू 2.5 जो उसके साथ आबंध बनाया है। आइए आगे देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है कि इलेक्ट्रॉन घनत्व उच्च विद्युत ऋणात्मकता की के परमाणु के ओर अधिक होता है। अब उस सहसंयोजक आबंध यानी वहां पर जो सिग्मा आबंध है वहां पर जो इलेक्ट्रॉन है उसकी स्थिति क्लोरीन की तरफ ज्यादा होगी और वहां पर आपका चार्ज यानी आवेश उत्पन्न होगा। कैसे, आइए इसे समझते हैं। तो देखिए बच्चों, यहां पर अगर हम क्लोरीन की बात करें तो हम जानते हैं कि इस आबंध में जो इलेक्ट्रॉन युग्म है वह क्लोरीन की तरफ ज्यादा होगा, वह क्लोरीन की तरफ ज्यादा होगा। हम सेम मॉलिक्यूल लिया है, सेम यौगिक लिया है, बस यहां पर मैं आपको दिखाना चाहती थी कि क्लोरीन कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है, तो यहां भी क्लोरीन के तरफ इलेक्ट्रॉन युग्म है। क्यों है? रीजन ये है कि क्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव यानी वो ज्यादा विद्युत ऋणात्मक है। और हम इस बात को जानते हैं कि अगर आप पीरियोडिक टेबल में बाएं से दाएं की ओर जाते हैं तो विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती है और ऊपर से नीचे आने पर विद्युत ऋणात्मकता घटती है। तो ये बात हमें समझ में आती है। तो यहां पर अगर क्लोरीन इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचेगा, यहां पे क्लोरीन इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन के युग्म को अपनी ओर खींचेगा, तो यहां पर सहसंयोजक आबंध है, मतलब यह आबंध टूटेगा नहीं, तो यहां पर आवेश हमें क्लोरीन के ऊपर मिलेगा, यहां पर आवेश हमें क्लोरीन के ऊपर मिलेगा। तो देखिए यहां पर क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज और इस कार्बन के ऊपर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज आएगा, पॉजिटिव आवेश आएगा। देखिए बच्चों यहाँ पे, इस यहाँ पे नेगेटिव और यहाँ पर पॉजिटिव, तो यहाँ पर क्या हुआ, चार्ज का सेपरेशन हुआ, यहाँ पर चार्ज का सेपरेशन हुआ, चार्ज का सेपरेशन नहीं, यहाँ पर चार्जेस, यहाँ पे आवेश उत्पन्न हुए हैं, यहाँ पर आवेश उत्पन्न हुए हैं। क्या रीजन है आवेश उत्पन्न होने का? इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी में अंतर, विद्युत ऋणात्मकता में डिफरेंस। यहां पे यही बात लिखी हुई थी कि इलेक्ट्रॉन घनत्व, जो यह इलेक्ट्रॉन पेयर है, जो इलेक्ट्रॉन युग्म है, वो किसकी तरफ गया? वह क्लोरीन की तरफ गया। वह उसकी तरफ जाएगा जो उच्च विद्युत ऋणात्मकता के परमाणु की ओर अधिक होता है। इस कारण सहसंयोजक आबंध, कौन सा बॉन्ड है? कोवैलेंट बॉन्ड है, वहां पे वह ध्रुवीय हो जाता है। ध्रुवीय मतलब वहां पे आवेश बनते हैं, आवेश उत्पन्न होते हैं। और यहाँ पर कार्बनिक अणुओं में विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक प्रभाव उत्पन्न होते हैं। यहाँ पे हमने क्लोरोइथेन का ही एग्जाम्पल लिया है। अब देखिए यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर अब देखिए बच्चों हम यहाँ पे क्रमांक लगा देते हैं, क्रमांक लगा दीजिए यहाँ पे। इसको हमने वन बोला और इसको हमने टू बोला, हमने इसे वन बोला और टू बोला। अब देखिए यहां पर क्या लिखा है कि क्रमांक एक पर आंशिक धनावेश, मतलब यहाँ पे जो डेल्टा का साइन है उसे हम आंशिक बोलते हैं, मतलब वहां पार्शियली पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ है, आंशिक धनावेश। और क्लोरीन के ऊपर आंशिक ऋणावेश, मतलब वहां पर नेगेटिव चार्ज की उत्पत्ति हुई है लेकिन आंशिक, वहां पे पार्शियली वो वैल्यू इंक्रीज हुई है, पार्शियली ऋणावेश उत्पन्न हुआ है। आंशिक आवेशों को दर्शाने के लिए हम डेल्टा चिन्ह का उपयोग करते हैं। तो इस बात को याद रखिएगा कि इंडक्टिव इफेक्ट में हम डेल्टा चिन्ह का उपयोग करते हैं और डेल्टा चिन्ह का मतलब होता है आंशिक, बहुत थोड़ा सा। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखिए तीर का उपयोग अभी हम करके देखेंगे कि तीर के उपयोग से डेल्टा पॉजिटिव से डेल्टा की ओर आमुख होता है, मतलब यहाँ पर क्लोरीन इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, क्लोरीन इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, तो तीर किसकी तरफ होगा? क्लोरीन की तरफ होगा। तो तीर का जो निशान है वह किसकी तरफ होगा? आइए ड्रॉ करते हैं। अगर क्लोरीन इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है तो तीर का भी चिन्ह क्लोरीन की तरफ होगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो यहां पर तीर का चिन्ह होगा, क्योंकि यह इलेक्ट्रॉन पेयर को, इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। उसके पश्चात यहां पर देखिए, यहां पे लिखा हुआ है कि वो अपने ओर आकर्षित कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद देखिए स्टूडेंट, तो कार्बन वन, अब देखिए जो कार्बन, आप देख सकते हैं कि ये कार्बन क्लोरीन से डायरेक्टली अटैच है, ये कार्बन क्लोरीन से डायरेक्टली अटैच है और इलेक्ट्रॉन किसका जा रहा है, इलेक्ट्रॉन भी इस कार्बन का ज्यादा क्लोरीन की तरफ आकर्षित हो रहा है। इलेक्ट्रॉन इसका भी आकर्षित होगा, लेकिन ये कार्बन का इलेक्ट्रॉन क्लोरीन की तरफ ज्यादा आकर्षित हो रहा है। तो देखिए यहां पे लिखा हुआ है कार्बन वन अपने आंशिक धनावेश के कारण अपने निकटतम कार्बन के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करने लगता है और फलस्वरूप कार्बन टू पर भी डबल डेल्टा पॉजिटिव उत्पन्न होता है। कार्बन एक पर स्थित धनावेश की तुलना में जो सेकंड कार्बन पे जो डेल्टा आवेश आएगा वह कम होगा। कैसे समझ सकते हैं, आइए इसे समझते हैं। दूसरे शब्दों में क्लोरीन की ध्रुवता के कारण पास के आबंध में ध्रुवता उत्पन्न होती है। समीप के सिग्मा आबंध के कारण अगले सिग्मा आबंध के ध्रुवीय होने के इस प्रक्रिया को हम इंडक्टिव इफेक्ट कहते हैं। इन सभी बातों को छोड़ते हैं और हम सीधा एग्जाम्पल से समझते हैं। तो देखिए क्लोरीन विद्युत ऋणात्मक है, क्लोरीन विद्युत ऋणात्मक है, तो यहाँ पे क्लोरीन को इलेक्ट्रॉन का लालच है, कोई बात नहीं, तो यह कार्बन के इस इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करता है। लेकिन क्योंकि क्लोरीन विद्युत ऋणात्मक है तो वो कोशिश करेगा, पूरी शक्ति लगाएगा कि वो इस कार्बन के भी इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित कर पाए। देखिए यहां पर ये चीज संभव नहीं होगी, लेकिन यहां पर क्लोरीन क्योंकि विद्युत ऋणात्मक है तो वह इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करने की संपूर्ण कोशिश करेगा, पूरी तरह से कोशिश करेगा। तो यही कारण, लेकिन ये कार्बन के पीछे ये कार्बन छुपा हुआ है, इस कार्बन के पीछे यह कार्बन छुपा हुआ है। तो क्या होगा, क्योंकि इस कार्बन के पीछे यह कार्बन छुपा हुआ है तो क्लोरीन इतनी जल्दी तो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित नहीं कर पाएगा, लेकिन इफेक्ट तो आएगा, प्रभाव तो आएगा। प्रभाव आने का कारण क्या है, क्योंकि क्लोरीन विद्युत ऋणात्मक है और विद्युत ऋणात्मक मतलब नेगेटिविटी ज्यादा है, तो क्या होगा, नेगेटिविटी ज्यादा है तो उसका प्रभाव हर कार्बन पर पड़ेगा। तो यहां पर भी बच्चों आंशिक आवेश उत्पन्न होगा, यहाँ भी आंशिक आवेश उत्पन्न होगा। लेकिन अब ये आप समझ लीजिए कि दो डेल्टा यहाँ पर लिखने का अर्थ ज्यादा नहीं है, कम है, क्योंकि डेल्टा का अर्थ क्या है, आंशिक, कम, और दो डेल्टा मतलब और कम। समझ लीजिए कि डेल्टा का अर्थ होता है आंशिक, और अगर दो डेल्टा है मतलब और भी कम। तो यहाँ पर ये चीजें क्लियर हुई हैं कि विद्युत ऋणात्मकता के अंतर के कारण सहसंयोजक आबंध में यहाँ पर ध्रुवणता, आवेश डेवलप होते हैं, आवेश उत्पन्न होते हैं। तो यहाँ पर क्लोरीन के ऊपर आंशिक ऋणावेश और कार्बन के ऊपर आंशिक धनावेश उत्पन्न होता है। तो ये चीजें हमने समझी, इसे ही हम इंडक्टिव इफेक्ट कहते हैं। तो बच्चों यहाँ पे देखिए, यह प्रभाव आगे के आबंधों तक भी जाता है, लेकिन आप अगर आबंध ज्यादा है तो यह प्रभाव कम हो जाता है और तीन आबंध के बाद यह खत्म हो जाता है, लुप्त हो जाता है। तो इसे हमने, इसे अभी हम समझेंगे क्या है बच्चों। तो क्लास यहाँ पर जो अभी हमने एग्जाम्पल लिया है, यहाँ पर हम समझेंगे कि फ्लोरीन भी विद्युत ऋणात्मक है। फ्लोरीन की हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी विद्युत ऋणात्मक तक ऋणात्मक वैल्यू होती है जो फोर है। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर फ्लोरीन इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी ओर आकर्षित करता है, लेकिन इसके कारण वहाँ पर ऋणात्मक आवेश, आंशिक ऋणात्मक आवेश उत्पन्न होता है, आंशिक डेल्टा ऋणात्मक आवेश उत्पन्न होता है। तो इस कार्बन पर क्या होगा, आंशिक धनात्मक आवेश, उसका कुछ प्रभाव इस कार्बन पर भी होगा। तो यहाँ पे और थोड़ा आंशिक, और फिर ये प्रभाव और थोड़ा कम होगा, और यहाँ पे फोर्थ और फिफ्थ कार्बन पे ये खत्म हो जाएगा। तो यही बात वहाँ पे लिखी हुई थी कि इंडक्टिव, यहाँ पर इंडक्टिव इफेक्ट में जो प्रभाव हमें मिलता है कार्बन के ऊपर, वह तीन कार्बन या मैक्सिमम चार कार्बन तक होता है, लेकिन उसके बाद यह प्रभाव खत्म हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर हम जानते हैं कि फ्लोरीन की यहाँ पर इलेक्ट्रॉन युग्म को आकर्षित करने की क्षमता है, वह संपूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी ओर आकर्षित नहीं करेगा, सिर्फ यहाँ पर वह कार्बन को थोड़ा सा डराएगा और यहाँ पर अपने, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन युग्म को आकर्षित करेगा। तो बस यहाँ पर आंशिक रूप से धनावेश और ऋणावेश उत्पन्न होता है। तो बच्चों यहाँ पर अब हम आगे देखेंगे कि और कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो प्रेरणिक प्रभाव इंडक्टिव इफेक्ट के लिए जरूरी है।
तो क्लास आइए कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर हमने देखा कि कुछ ऐसे भी समूह होते हैं जो कार्बन के ऊपर धनावेश उत्पन्न करते हैं। वो कौन से हैं? अब देखिए यहाँ पर इस कार्बन से यहाँ पर जो फंक्शनल ग्रुप है, क्रियात्मक समूह है, वह कार्बोक्सिलिक एसिड का है। तो देखिए यहाँ पर ये कार्बन से ऑक्सीजन के साथ यहाँ पे जुड़ा हुआ है। तो अब हमें क्या समझ में आएगा कि देखिए यहाँ पर ये कार्बन ये ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर इस ऑक्सीजन के ऊपर ऋणा ऋणावेश आएगा, तो इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा। फिर क्योंकि ये भी कार्बन इससे जुड़ा हुआ है तो यहाँ पर भी धनावेश उत्पन्न होगा। ठीक इसी प्रकार यहाँ पर ऋणा ऋणावेश, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज। नाइट्रोजन की भी जो वैल्यू होती है वह 3.3 होती है, सॉरी बच्चों यहाँ पे 3 होती है, जबकि कार्बन की 2.5 होती है। मतलब नाइट्रोजन भी इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी ओर आकर्षित करता है और कार्बन पर यहाँ धनावेश आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। यहाँ पे NO2 को देखिए मैंने दिखाया है, अगर नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज पहले से है, नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज पहले से है, एक पहली बात कि नाइट्रोजन को पॉजिटिव चार्ज एकदम नहीं पसंद, और वहां पर आप देख सकते हैं ऑलरेडी स्ट्रक्चर में पॉजिटिव चार्ज पहले से दिया हुआ है, तो वह और ज्यादा यहां पर इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी ओर आकर्षित करेगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों। तो यहां पर इस कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज, यहां पे देखिए मैं लिख देती हूं नेगेटिव चार्ज, और इस सॉरी यहां पर नाइट्रोजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज और कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज उत्पन्न होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इंडक्टिव इफेक्ट का। अब हम लोग देखेंगे ऐसे क्वेश्चंस जहां पर कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज यानी नेगेटिव आवेश, आंशिक ऋणात्मक आवेश उत्पन्न होता है। तो क्लास अब कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स करेंगे जहां पर हम देखेंगे कि कार्बन के ऊपर आंशिक ऋणावेश आता है। आइए देखते हैं। जैसे बच्चों अगर हमने देखा कि हम अगर बाएं से दाएं की ओर जाते हैं तो विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती है, मतलब कार्बन की विद्युत ऋणात्मकता ज्यादा होगी और लिथियम की कम होगी। आप इस वैल्यू को चेक करिएगा बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।